नमस्कार, आप Live Bihar देख रहे हैं। मैं हूं राज मोहन तिवारी। एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है हमारे खास प्रोग्राम खबरों से खबरदार में। देखिए, लोकसभा चुनाव की समाप्ति के बाद जहां बिहार में उपचुनाव की सुगबुगाहट है, इसी बीच जनता दल यूनाइटेड के नवनिर्वाचित सीतामढ़ी के सांसद देवेश चंद्र ठाकुर के एक विवादित बयान ने बिहार में सियासी गर्मी बढ़ा दी है। वो आजकल अपने संसदीय क्षेत्र में धन्यवाद यात्रा पर निकले हैं, समर्थक और कार्यकर्ताओं का आभार जता रहे हैं, चुनाव में जीत मिली है, लेकिन इसी दौरान अपने संबोधन में उन्होंने ये कह दिया क्योंकि यादव और मुसलमानों का वोट उनको नहीं मिला तो व्यक्तिगत काम के लिए कोई भी यादव और मुसलमान समाज का व्यक्ति उनके पास नहीं आए क्योंकि वो उनका काम नहीं करेंगे। अब इसे राजद ने मुद्दा बनाया है, इससे कितना नुकसान एनडीए को होगा इस पर हम विस्तार से चर्चा करेंगे। लेकिन इन सब के बीच में के के पाठक की चर्चा क्यों ना हो। शिक्षा विभाग में जब आए थे तो क्रांतिकारी बदलाव उन्होंने करके दिखाया, हालांकि उनके कामों से ज़्यादा उनके फरमानों की ही चर्चा रही। अब उनका ट्रांसफ़र शिक्षा विभाग से राजस्व एवं भूमि सुधार विभाग में कर दिया गया है और वहाँ पर कितने बड़े बदलाव वो लेकर आ पाएंगे, आम जनता को कितनी राहत दे पाएंगे, इस पर हम चर्चा करेंगे। लेकिन इसी बीच रुपौली विधानसभा सीट पर उपचुनाव का जो डंका बजा है, नामांकन की प्रक्रिया 14 जून से शुरू हो गई है और एक तरफ जहां जनता दल यूनाइटेड ने अपने कैंडिडेट कलाधर मंडल को घोषित कर दिया, वहीं दूसरी तरफ अभी तक आईएनडीआईए गठबंधन से कैंडिडेट की घोषणा नहीं हुई है। बीमा भारती, अवधेश मंडल और सीपीआई के उम्मीदवार के नाम की चर्चा चल रही है। देखना होगा कि राजद कब तक फैसला लेगी, लेकिन इसी में त्रिकोणीय बनाने की कोशिश लोजपा के पूर्व नेता शंकर सिंह भी कर रहे हैं। पप्पू यादव के भी नाम की खूब चर्चा चल रही है कि कौन सा खेल खेलेंगे। विस्तार से समझने के लिए हमारे साथ वरिष्ठ पत्रकार रवि रंजन जी हैं और वरिष्ठ पत्रकार प्रवीण बागी हैं। सबसे पहला सवाल तो देवेश चंद्र ठाकुर को लेकर है। बयान तो उन्होंने दे दिया, झटका कितना लगेगा?
देखिए, वो बयान नहीं है, कोई पॉलिटिकल बयान नहीं है। उसको इस रूप में देखिएगा, राजनीतिक दृष्टि से देखिएगा तो ज़रूर वो गलत है, मगर ये उनके मन की पीड़ा है जो उन्होंने एक सार्वजनिक सभा में व्यक्त की।
हम्म हम्म हम्म
कोई बंद कमरे में उन्होंने नहीं कहा है।
हम्म हम्म
ये बात जो उनके अभिनंदन समारोह में लोग उपस्थित थे उनके बीच ये बात उन्होंने कही। और ये बिल्कुल स्वाभाविक है कि जो आदमी खुले दिल से सबकी मदद करता है, कोई भी उसके पास जाता है, अपनी दुख, अपना दर्द, अपनी पीड़ा बताता है और वो उसकी मदद के लिए खड़ा रहता है, वो जब उसको मदद की ज़रूरत पड़े तब जिनकी मदद उन्होंने की है वो लोग भाग खड़े हों, तो ये कितना चोट लगेगा ये समझा जा सकता है।
हम्म
स्वाभाविक रूप से कोई भी आदमी ऐसी स्थिति में दुखी होगा और वो अपनी पीड़ा व्यक्त करेगा। तो वही उन्होंने अपनी पीड़ा व्यक्त की है कि हमने कभी जात पात नहीं देखा। और वो तो ये भी उदाहरण देते हैं कि पहले मैं लगातार एमएलसी रहा कई टर्म विधान परिषद में स्नातक निर्वाचन क्षेत्र से।
हम्म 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 हम्म
तो उन्होंने कहा कि स्नातक निर्वाचन क्षेत्र में मुश्किल से एक लाख वोटर होते हैं और वो वोटर बनाए जाते हैं कैंडिडेट के द्वारा।
हम्म
तो उनके पहले कभी मुस्लिम नौजवानों को कोई वोटर नहीं बनाता था।
हम्म
देवेश चंद्र ठाकुर का कहना है कि मैंने शुरुआत की और मैंने मुसलमानों को वोटर बनाया, और जब मेरे मदद की बारी आई तो उन्होंने वोट नहीं किया, मुझे लोकसभा चुनाव में वोट नहीं किया। मैंने उनकी मदद करने में, उनका काम करने में, उनको सहयोग करने में कभी जाति धर्म नहीं देखा।
हम्म
यादव समाज के लिए भी वो कह रहे हैं और उसका भी एक उदाहरण उदाहरण दे रहे हैं कि उस क्षेत्र में कोई एक बड़े यादव संत थे, उसके लिए उनकी शताब्दी समारोह मनाने के लिए उन्होंने कितना रिसोर्स जुटाया और संसाधन जुटाया, सरकारी मदद लाई।
हम्म हम्म हम्म
तो ये सब वो समाज भूल गया और जाति के नाम पर वो दूसरे को उस जाति के उम्मीदवार के साथ चले गए, उस जाति के मतदाता।
हम्म
तो ये बहुत आहत करने वाली घटना है और ये लोकतंत्र के हित में भी अच्छा नहीं है कि आप जाति के नाम पर वोट दे दें किसी को, तो ये तो जातीय तंत्र हो गया, ये तो लोकतंत्र हुआ नहीं।
हम्म हम्म
तो इसी पीड़ा को वो व्यक्त कर रहे हैं। हालांकि राजनीति में इसको अच्छा नहीं माना जाता है और जो शपथ लेंगे वो सांसद के रूप में, उसमें भी ये कहेंगे कि अपने जाति धर्म से परे होकर मैं संविधान के अनुसार काम करूंगा और अपने कर्तव्य की
हम्म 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 कर्तव्य हम्म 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 निभाऊंगा। हम्म हम्म
पूर्ति करूंगा। तो ये उसके खिलाफ है, उस शपथ के खिलाफ है ये जो उन्होंने भाषण किया है।
हम्म हम्म बयान है। हम्म
तो वो भावावेश में आकर के ये बोल गए होंगे। हालांकि बाद में फिर मीडिया के लोगों ने उनसे पूछा तो उन्होंने ये बात दोहराई, लगातार दोहराई, कई चैनलों पर दोहराई।
हम्म बिल्कुल।
इसका मतलब कि चोट उनको बहुत गहरी लगी है।
सवाल ये है कि राजनीतिक विचारधारा हर किसी की अलग हो सकती है। आप एक जनप्रतिनिधि हैं, आपका कर्तव्य है कि आप अपने क्षेत्र में जो आपके लोग हैं, जो समस्या है, उसका निपटारा करें। लेकिन इस, क्या इसका अर्थ है कि जो लोग वोट ना दें आप उसकी मदद करने से सीधे इनकार कर दें?
हाँ देखिए, ये तो ठीक नहीं है कि मैंने आप सार्वजनिक तौर पर ये कहें कि जिन्होंने हमें वोट नहीं दिया है उनको हम, मैं उनकी मदद नहीं करेंगे।
हम्म हम्म हम्म
लेकिन ये मदद जो अगर पूरे भाषण को ठीक से सुना जाए तो वो कह रहे हैं कि व्यक्तिगत तौर पर जो, जो पैरवी करने आते थे उन लोगों की मदद की है।
हम्म हम्म हम्म
कोई सार्वजनिक स्तर पर किसी इलाके में सड़क बनाने की बात हो, कोई भवन बनाने की बात हो, तो उसकी बात नहीं थी।
हम्म
लोग अपनी व्यक्तिगत पैरवी लेकर जाते थे और उसमें मुसलमानों को और यादवों की सहायता उन्होंने बहुत की है।
हम्म
वैसे भी देवेश चंद्र ठाकुर जनता के प्रति हमेशा ही सजग रहे हैं और जिनको उनको जितना मैं जानता हूँ वो पुणे में उनके वो कॉलेज भी हैं, मैनेजमेंट कॉलेज, और कोई भी विद्यार्थी उनके पास जाता है कि मैं एक गरीब छात्र हूँ तो वो तुरंत लिख कर देते हैं कि फिफ्टी परसेंट इनको वो छूट दिया जाए। तो वो इस तरह से लोगों की सहायता करते रहते हैं अपने क्षेत्र के तमाम लोगों की। ये उनके ठीक ही कह रहे हैं बागी जी कि उनके मन की पीड़ा थी। हम आपको ये बताना चाहें कि कल ही आरा में भी आर के सिंह ने इसी तरह का एक स्वागत समारोह में उन्होंने कुछ बातें कही जिसका एक वीडियो बना के वायरल किया गया।
हम्म।
उसमें पूरी भाषण को आप सुनेंगे तो आर के सिंह कह रहे हैं कि जिन लोगों ने मुझे वोट नहीं दिया, जिन गांवों से मुझे वोट नहीं दिया उन गांवों पर मेरी विशेष ध्यान रहेगी और मैं वहां जाऊंगा, उन लोगों से पूछूंगा, वो करूंगा।
हम्म। हम्म।
लेकिन उनकी इस बात को कि उन गांवों पर मेरी नज़र रहेगी, केवल उसी को काट के और वायरल किया।
हम्म हम्म।
और अब लोग कह रहे हैं कि ये उन गांवों को दिखाएंगे, औकात दिखाएंगे।
हम्म।
तो आर के सिंह ये नहीं कह रहे थे, वो कह रहे थे कि जहाँ से वोट नहीं मिला वहाँ भी मैं जाऊँगा, उन लोगों से पूछूंगा क्या कमी रह गई।
हम्म। हम्म।
तो जनप्रतिनिधि निश्चित रूप से आरा में खास तौर पर लोग अफसोस कर रहे हैं।
हम्म।
चौबीस घंटे बिजली जहाँ रहती थी वहाँ अब बारह पंद्रह घंटे बिजली रहती है, लोग परेशान हैं भीषण गर्मी में। तो लोग कहने लगे हैं कि आर के सिंह को न दे के हम लोगों ने गलती की।
हम्म।
अब एक विचार आप वहाँ से सुदामा प्रसाद जीते हैं, आर के सिंह की जितनी पहुँच है उसमें जितना काम वो करा पाते हैं वो नहीं करा पाते। सुदा, सुदामा प्रसाद
बिहार में यादवों की, मुसलमानों की एक बड़ी आबादी है। अब लोकसभा खत्म हो गया, विधानसभा चुनाव की बारी है। क्या इस तरीके के भाषणों से, बयानों से एनडीए को नुकसान नहीं होगा?
निश्चित रूप से नुकसान होगा। तो वही मैं कह रहा था कि ये जातिगत समीकरण जो बिहार में है और जिसके चलते ये बोली, ये भाषा ये निकली, उसके पीछे ही कारण है जाति, जाति का समीकरण।
हम्म। हम्म। हम्म।
लोग जाति के आधार पर नेता चुनते हैं और प्रतिनिधि भी माने प्रत्याशी भी जो चुने जाते हैं वो जाति के आधार पर चुने जाते हैं।
हम्म।
विभिन्न पार्टियां जातियों को ध्यान में रखकर ही अपना प्रत्याशी चुनती हैं। तो जब आप जात, आप मानते हैं कि खास जाति वर्ग के लोग इनको वोट करेंगे तो उसी के हिसाब से वो, वो प्रत्याशी चुनते हैं। तो ये पूरा सिस्टम ही गड़बड़ है।
हम्म।
प्रत्याशी का चयन ही अब जाति के आधार पर होगा। तो वो भी कहेगा कि जिन लोगों ने हमको वोट दिया है उन्हें, हालांकि ये लोकतंत्र की माने अच्छी परंपरा नहीं है, देवेश चंद्र ठाकुर ने सार्वजनिक तौर पर ये बात कही है तो ये इसको ठीक नहीं माना जाएगा।
हम्म हम्म हम्म।
लेकिन जो सिस्टम में गड़बड़ी है वो यही है कि जाति के आधार पर लोग वोट भी मांगते हैं, जाति के आधार पर वोट दिए भी जाते हैं, टिकट भी जाति के आधार पर तय होते हैं और जातिगत समीकरण बैठाए बिना चुनाव होता ही नहीं है।
हम्म।
तो इसलिए ये इस तरह की बातें तो आती रहेंगी।
तो अगर अगर देवेश चंद्र ठाकुर की बात को सही भी एक तरह से मान लिया जाए कि व्यक्तिगत वो सहायता की बात कर रहे थे, तो फिर दूसरी तरफ जो विपक्षी खेमे में सांसद जीते हैं वो भी कहेंगे कि जो एनडीए के सवर्ण वोटर हैं उन्होंने हमको वोट नहीं किया है, वो तो एनडीए के कोर वोटर हैं, हम उनकी मदद नहीं करेंगे। तो फिर ये तो एक तरह से अराजकता जैसी स्थिति हो जाएगी।
देखिए, लोकतंत्र के लिहाज से देखें और राष्ट्रहित के लिहाज से देखें तो ये बिल्कुल ठीक नहीं है।
हम्म।
ये बयान उनका सही नहीं है, उनकी भावना सही नहीं है। आ, मगर ये कोई पहली बार ऐसा बयान आया हो ऐसा भी नहीं है।
हम्म।
बिहार में तो इसी की खेती होती रही है और इसकी उपज खूब होती है, पैदावार खूब होती है जाति की।
हम्म। हम्म।
इसके पहले लालू प्रसाद ने भूरा बाल साफ करो का नारा दिया था खुलेआम, तो वो भी इसी तरह का था कि कुछ जातियों के खिलाफ उन उनके सफाई की बात उन्होंने कही थी, यानी चुनाव में उनको हरा देना है।
हम्म। हम्म।
तो जैसे लोकतंत्र में जनता जैसी होती है, यानी वोटर जैसे होते हैं, उनका प्रतिनिधि भी वैसा ही होगा। अगर वोटर जाति के आधार पर वोट करेंगे तो प्रतिनिधि से आप सोचिएगा कि वो सबका हित करे, ये कैसे संभव है?
हम्म।
आप अच्छाई बुराई के आधार पर क्षेत्र का कौन विकास कर सकता है उसके आधार पर वोट कीजिएगा, ये आधार होना चाहिए चयन का ना। अब आप जाति के आधार पर अपने प्रतिनिधि का चयन कीजिएगा तो वो भी जाति के आधार पर सोचेगा कि जिन जातियों ने हमको जिताया, हमको संसद में पहुंचाया, हम उसके लिए काम करें।
हम्म। हम्म।
तो ये जब कुएं में भंग घुल जाती है तो सब लोग नशे में हो जाते हैं।
हम्म।
वही स्थिति आज हो रही है लोकतंत्र की। अब राजद ने चेतावनी दी कि हम भी देखेंगे कि कैसे आप करते हैं और ये लोकतंत्र के खिलाफ है और तमाम तरह की बातें।
हम्म। हम्म, हम्म,
जिसने बिहार में शुरुआत की इन सब चीज़ों की और वो अब उपदेश दे रही है राजद, तो इसको क्या कहिएगा?
हम्म।
राजनीति में ऐसा ही इसकी टोपी उसके सर ये चलता रहता है, जब जब जिसको मौका मिलता है दूसरे को टोपी पहुँचाने पहनाने की कोशिश करता है।
हम्म। हम्म।
तो ये इस इसकी इसका मतलब ये नहीं है कि देवेश चंद्र ठाकुर की बात को सही ठहराया जाए।
हम्म।
उनका उनका जो बयान है या भाषण है वो कतई सही नहीं है और उससे कोई भी समझदार आदमी सहमत नहीं हो सकता।
हम्म।
जिसकी लोकतंत्र में निष्ठा है वो इस भाव से सहमत नहीं हो सकता। मगर ये कोई पहला बयान नहीं है और ये कोई आखिरी बयान भी नहीं है।
हम्म।
जाति जाति जब खेलिएगा तो ऐसे बयान आएंगे और उसको झेलने के लिए नेताओं को भी और वोटरों को भी, दोनों को तैयार रहना चाहिए।
आगामी लोकसभा चुनाव को अगर विधानसभा चुनाव को अगर देखा जाए तो यादव में भी बहुत से ऐसे हैं जो एनडीए को वोट करते हैं, मुसलमान में भी बहुत से ऐसे हैं जो एनडीए को वोट करते हैं। क्या उनको भी चोट लगेगी इस बयान से? क्या वो भी आहत होंगे? और ये जो डैमेज होगा उसे कंट्रोल कैसे किया जाएगा?
ये कोई पार्टी का बयान नहीं है, न पार्टी ने उसकी निंदा की है न उसकी प्रशंसा की है, तो ये उनका व्यक्तिगत रूप से दिया गया बयान है, इसलिए इसको एनडीए के ऊपर थोपना ये सही नहीं होगा।
हम्म। हम्म। हम्म हम्म।
हालांकि विपक्ष जरूर इसका फ़ायदा उठाने की कोशिश करेगा, भुनाएगा, और उनके वीडियो वायरल हो ही गए हैं, तो वो फ़ायदा तो विपक्ष को फ़ायदा ज़रूर होगा, मगर जो समझदार लोग हैं, हालांकि समझदार लोग बिहार में कम ही होते हैं, <laughs> तो वो तो जाति के पीछे लोग भेड़ की तरह दौड़ते हैं, तो उसमें थोड़ा ये ध्रुवीकरण और तेज हो जाएगा।
हम्म। हो गए हैं। हम्म। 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 हम्म।
जातीय ध्रुवीकरण जो है देवेश चंद्र ठाकुर के बयान से और तेज होगा बिहार में, होगा, बिल्कुल होगा।
और तेज होगा बिल्कुल, और विधानसभा में इसका असर होगा।
और वो तेज करने की कोशिश विपक्ष करेगा कि उसको फायदा होगा, क्योंकि यादव सबसे ज़्यादा हैं बिहार में, तो यादव गोलबंद हो गए, मुस्लिम गोलबंद हो जाएगा तो उसकी बल्ले बल्ले होगी।
बिल्कुल। हम्म हम्म। बिल्कुल। हम्म। तो इसमें तो यादवों की संख्या संसद में अगर सबकी जोड़ दे तो सात है, मुसलमान भी दो हैं, आवाज उठाएंगे वो लोग?
वो लोग आवाज़ नहीं उठाएंगे क्योंकि उन वो तो फायदे में रहेंगे, वो इसको कैश कराएंगे, इसके खिलाफ आवाज़ नहीं उठाएंगे, इसको कैश कराने के फेरा में रहेंगे।
हम्म। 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 बिल्कुल। चलिए, तो ये तो देवेश चंद्र ठाकुर ने जो बयान दिया था उस पर हम बात कर रहे थे, लेकिन अब बात के के पाठक की कर लेते हैं। काफ़ी दिनों से चर्चा चर्चा से थोड़े दूर थे, लेकिन अब उनका तबादला शिक्षा विभाग से राजस्व एवं भूमि सुधार विभाग में हो गया है। वो विभाग जहां पर सबसे ज़्यादा आम जन को दिक्कत होती है, वो मामला है ज़मीन का। अब के के पाठक गए हैं, क्या लगता है सुधार कर देंगे? शिक्षा में क्रांति लाने की कोशिश की, क्या इस विभाग में भी लेकर आ पाएंगे?
देखिए, के के पाठक को माना जाता है कि जिस विभाग में जाएंगे उसको सुधार देंगे, लेकिन उनका इतिहास देखें, इसके पहले वो उद्योग विभाग में भी गए थे और उद्योग विभाग में जो कॉकस है उसको वो तोड़ नहीं पाए थे, वहाँ से विफल होकर उनको वापस आना पड़ा था।
हम्म। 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 फिर मद्य निषेध विभाग में भी थे।
मद्य निषेध विभाग में भी वो उसको वो नहीं संभाल पाए थे।
हम्म।
तो के के पाठक एक कड़क अधिकारी हैं, ईमानदार भी हैं, ये, ये माना जा सकता है, लेकिन हर जगह उनकी चलेगी ऐसा लगता नहीं है।
हम्म।
यहाँ जो जित जितनी हालत ख़राब है भूमि सुधार विभाग में, आप समझ जाइए कि बिहार में अपराध जो है उसका 90 परसेंट मामला जो है भूमि सुधार और ज़मीन के झगड़े और उससे जुड़ा हुआ है। तो इसको अगर किसी ने नियंत्रित कर लिया तो सरकार, समझिए सरकार आराम से चल रही है, ये मामला।
हम्म।
तो नीतीश कुमार ने निश्चित रूप से एक बड़ा कदम उठाया है कि एक कर्मठ आईएएस अधिकारी को जो कड़क भी है और जो इच्छा शक्ति रखता है विभागों को सुधारने के, शिक्षा विभाग में देखा गया उन्होंने ऐसा करके दिखाया है। तमाम आईएएस ऑफिसर जो बिहार में हैं, किसी एक को ये जिम्मेदारी नहीं दी जाती है। हर बार ये देखते हैं कि के के पाठक किसी विभाग को सुधारने जा रहे हैं, बाकी अधिकारी क्या करते हैं ये समझ में नहीं आता। तो चलिए के के पाठक को मिला है। निश्चित रूप से आप देखिए दाखिल खारिज जैसे मसले पर सर्किल ऑफिसर्स जो हैं पूरे देश में लोगों को परेशान किया, माने बिहार राज्य में खास तौर पर लोग माने पैसे उगाही का एक वो बन गया है और इसकी ज़मीन उसके नाम, उसकी ज़मीन उसके नाम करके पैसे की उगाही होती रहती है।
हम्म हम्म।
और सारे झगड़े, सारे मारकाट, हत्याएं, लूट जो भी हो रही हैं वो इस भूमि सुधार विभाग में गड़बड़ी के कारण है। तो निश्चित रूप से के के पाठक के आने से अब विभाग में हड़कंप है। कल मुझे एक ब्लॉक के कर्मचारी मिल गए तो वो थोड़े खुश भी नजर आए, बोले अब ठीक हो जाएगा, दस दिन में सब ठीक हो जाएगा।
हम्म। हम्म।
मैंने पूछा क्या ठीक हो जाएगा, तो ना पाठक जी आ गए हैं, हमारे यहाँ तो मैंने नरक कर दिया है, ये मैंने एक दस्तखत के लिए भी जो है सर्किल अफसर जो है वो पैसा तय किए हुए कि इतना पैसा लेंगे तभी दस्तखत करेंगे।
हम्म। हम्म।
तो अब ऐसे लोगों पर नकेल कसेगी। जैसे शिक्षकों को सुबह छः बजे से ही आना पड़ता था और उनको रहना पड़ता था, अब वो नियम बनेंगे। अब के के पाठक क्या क्या नियम बनाते हैं सुधारने के लिए देखना होगा।
हम्म।
लेकिन के के पाठक का आज उनके विभाग के मंत्री ने भी उनका स्वागत किया है। किशनगंज में वो गए थे अपने क्षेत्र में, तो वहाँ पर पत्रकारों से बातचीत में उन्होंने कहा है कि के के पाठक एक ईमानदार अफसर हैं, ऐसे ईमानदार अफसर की मुझे ज़रूरत थी क्योंकि मैं भी ईमानदारी से काम करना चाहता हूँ।
हम्म।
तो उनका स्वागत मंत्री ने भी किया है। तो ये उम्मीद की जा सकती है, जैसे शिक्षा विभाग में मंत्री और अपर सचिव के बीच बड़ी मतभेद रहा और उनकी बात नहीं सुनते थे, लेकिन इस बार तो मंत्री खुद ही उनका स्वागत कर रहे हैं।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो देखना होगा क्या कर पाते हैं।
के के पाठक तो जब तक शिक्षा विभाग में रहे सदन तक को उन्होंने हिला के रख दिया, चाहे विधानसभा हो या विधान परिषद हो। अब गर्मी के वजह से छुट्टी दी जाए ना दी जाए इसको लेकर बखेड़ा खड़ा हुआ और एक महीना की छुट्टी पर उन्हें भेज दिया गया और फिर अचानक से ट्रांसफ़र कर दिया गया। अब शिक्षा विभाग से उन्हें सुधार के लिए राजस्व एवं भूमि सुधार विभाग में भेजा गया है या शिक्षा विभाग से उन्हें हटा दिया गया है, ये एक अलग चर्चा का विषय जरूर हो सकता है। लेकिन भूमि सुधार विभाग में आपको लगता है कि के के पाठक की चलेगी और जो क्रांति वो शिक्षा विभाग में लेकर आने की कोशिश कर रहे थे, जो नकेल उन्होंने शिक्षकों पर कसी थी, वो यहाँ पर अधिकारियों पर कस पाएंगे?
देखिए, जहाँ नीतीश कुमार खुद को विवश और लाचार मानते हैं, वहाँ वो के के पाठक को आगे खड़ा कर देते हैं और के के पाठक उनकी इच्छाओं को, सदीक्षाओं को मूर्त रूप देते हैं।
हम्म। हम्म।
इसीलिए नीतीश कुमार उनका इस्तेमाल वैसे विभागों में करते हैं जो नियंत्रण से बाहर हो चुका होता है।
हम्म। हम्म।
बिहार में भूमि और राजस्व विभाग ऐसा विभाग है जो पुलिस विभाग से भी ज़्यादा भ्रष्ट है।
हम्म।
अगर रैंकिंग हो भ्रष्टाचार की तो उसमें भूमि सुधार और राजस्व विभाग टॉप पर आपको आएगा बिहार में।
हम्म।
तो दूसरे प्रदेशों में भी शायद यही हालत हो, मगर बिहार में तो रोज़ हम लोग देख रहे हैं, आप कर्मचारी, सी आई, सी ओ और डी सी एल आर, इन तीनों की संपत्ति अगर सरकार जांच कर ले तो शायद ही कोई इसमें कैटेगरी का कोई अधिकारी या कर्मचारी बचेगा जो जेल के अंदर ना हो।
हम्म। अच्छा।
अकूत कमाई हो रही है। अभी सर्वे चल रहा है, सर्वे में नाम सही सही दर्ज हो जाए इसके लिए रकम रेट बंधी हुई है और ये मुख्यमंत्री तक को मालूम है, सबको मालूम है, सारे विधायक, सांसद, और मंत्रियों को सबको मालूम है, मगर कोई मुंह नहीं खोलता है, कोई ये नहीं करता है और उनका अपना काम हो जाता है, मगर जनता का काम नहीं होता है।
हम्म। हम्म।
जनता पैसे दे के करवा रही है, आपका नाम गलत जानबूझ के दर्ज करेगा कर्मचारी और फिर उसको सुधरवाने के लिए पैसा दीजिए।
हम्म।
तो ये तरीका है और इसमें पूरा नेक्सस बना हुआ है। जिलाधिकारी को भी मालूम है और वो भी कोई कार्रवाई नहीं करते हैं क्योंकि वो भी लाभान्वितों की सूची में है।
हम्म।
तो ये इतना बड़ा एक मतलब कहिए कि दुष्चक्र बन गया है।
हम्म।
इस दुष्चक्र को तोड़ने के लिए पाठक जी को लाया गया वहाँ और उनके आने की खबर सुन के थरथरी हो गई है विभाग में।
हम्म। अच्छा।
हाँ, लोग एकदम माने आतंकित हो गए हैं।
हम्म।
कई लोग हो सकता है कि छुट्टी पर चल जाएं, कुछ को हार्ट अटैक आ जाए, कुछ का बीपी बढ़ जाए, तो ये स्थिति है। और जैसा कि रवि जी कह रहे थे, ठीक ही है कि मंत्री ने स्वागत किया है, यानी मंत्री भी चाहते हैं कि इस विभाग में सुधार हो।
हम्म। हम्म।
और नीतीश कुमार इस सुधार को लेकर के बहुत गंभीर हैं। भूमि सुधार और राजस्व विभाग ने इधर सुधार के लिए कई आधुनिक तरीके अपनाए हैं, मगर उन सब तरीकों को इन इन भ्रष्ट जो चंडाल चौकड़ी बैठी हुई है वहाँ, उसने डिफंक्ट कर दिया है और तमाम कार्रवाइयाँ बिना पैसे के एक काम नहीं हो रहा है वहाँ।
हम्म। चलिए, के के पाठक से तो बहुत भरोसा है, बहुत उम्मीद है कि अच्छे काम करेंगे, कड़क ऑफिसर, इसमें कोई शक नहीं है। लेकिन उन पर एक सवाल उठता है कि मद्य निषेध विभाग में भी थे वो और वहाँ पर भी खूब लूट है शराब के नाम पर, कितना सुधार पाए थे उस समय?
एक माहौल तो उन्होंने बना ही दिया था।
हम्म।
उसके बाद ये होता है कि सारे जो उससे लाभान्वित वर्ग जो है वो सब हाथ धो करके उनके पीछे पड़ जाता है।
हम्म।
तो ये लोकतांत्रिक प्रक्रिया में जो सरकार होती है और जो मंत्री होते हैं उनकी लाचारी होती है कि वो ऐसे तत्वों को नाराज़ नहीं कर सकती, क्योंकि चुनाव लड़ने के लिए पैसा वैसे ही चंडाल चौकड़ी से आता है।
हम्म।
तो इस, इसीलिए आप बिहार में देख रहे होंगे कि शराबबंदी के बावजूद शराब धड़ल्ले से बिक रही है। बालू के लिए नियम कानून सब ताक पर रख करके और हजारों हजार ट्रक बालू रोज अवैध तरीके से निकाले जा रहे हैं कि अब पुलिस वाले जाते हैं तो उनकी उंगली काट ली जा रही है।
हम्म। हम्म।
बेतिया या गोपालगंज में कहीं की घटना की उंगली काट ली और रोज़ हमले हो रहे हैं पुलिस पर।
हम्म। हम्म।
मगर पुलिस भी ऐसी निकम्मी और बेशर्म कि रिवाल्वर और बंदूक लेके भागते नजर आते हैं मगर फायरिंग नहीं करते हैं <laughs> और वो डंडा और पत्थर से इनको खदेड़ देता है।
हम्म। हम्म।
तो ये सिर्फ बिहार में ही संभव है, दूसरे प्रदेश में फायरिंग होती और ये सरकार भी नहीं आदेश देती कि ऐसे तत्वों पर फायरिंग करो जो तुम पर हमला कर रहा है।
हम्म।
तो ये सरकार कहिए कि एक तरह से उनके बचाव में खड़ी रहती है कि उन पर कठोर कार्रवाई ना हो,
के के पाठक शिक्षकों पर तो कार्रवाई कर देते थे, एक्शन ले लेते थे, वेतन भी रोक देते थे। क्या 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 अधिकारियों पर एक्शन लेंगे?
इसीलिए वो सबके लिए अप्रिय हो गए थे।
क्योंकि इसमें तो सबसे ज्यादा अगर है कोई जो सारा समस्या का जड़ है वो तो अधिकारी ही है।
अधिकारी हैं और नीचे से ऊपर तक हैं, उसमें मंत्री भी लाभान्वित होते रहते हैं।
हम्म। हम्म।
आप देख लीजिए कि इस विभाग के जितने मंत्री रहे हैं वो ट्रांसफ़र पोस्टिंग में कितनी उनकी कमाई होती है। तो हमाम में सब नंगे हैं, अब उसमें वो कितना कर पाएंगे, एक अकेला पाठक क्या करेगा।
हम्म।
जब सारे आईएएस और मलाई खाने में लग जाएं बिहार के या देश के आईएएस, तो एक आदमी उसमें नहीं कर सकता, मगर चिंगारी तो एक जला ही सकता है।
हम्म। बिल्कुल। बिल्कुल।
और पाठक जी वही काम करते हैं, चिंगारी जला देते हैं।
हम्म, बिल्कुल। तो देखिए, अब देखना होगा कि इस विभाग में के के पाठक की जो चिंगारी है वो कितना लौ पकड़ती है। अब बात कर लेते हैं रुपौली विधानसभा उपचुनाव की। नामांकन की प्रक्रिया शुरू हो गई है, 21 जून तक चलेगी। 10 जुलाई को वोटिंग और 13 जुलाई को रिजल्ट आने हैं। कलाधर मंडल जेडीयू के कैंडिडेट घोषित हो चुके हैं, लेकिन आईएनडीआईए गठबंधन से कैंडिडेट कौन होगा? सीपीआई ने भी दावा ठोका है, पिछले चुनाव में वही लड़े थे, लेकिन बीमा भारती जिनके इस्तीफे की वजह से ये सीट खाली हुई है, राजद में आई हैं, लोकसभा चुनाव बुरी तरह से हार गई हैं। उनके पति अवधेश मंडल के चुनाव लड़ने की चर्चा है। कहा जा रहा है कि बीमा और अवधेश के वजह से ही आरजेडी अब तक इस, इस सीट पर कैंडिडेट की घोषणा नहीं कर पाई है। क्या कुछ आपको लग रहा है?
देखिए, रुपौली में आरजेडी असमंजस में है कि आखिरकार किसको बनाया जाए प्रत्याशी।
हम्म।
बीमा भारती जो लोकसभा चुनाव जिस तरह से हारी हैं तो उन पर एक फिर एक बार रिस्क पार्टी लेना नहीं चाहिए।
और कहा जा रहा है कि वो चुनाव लड़ना नहीं चाहती हैं।
हाँ, ये भी है।
हम्म।
अवधेश मंडल चूंकि उनके पति लगातार ये कोशिश कर रहे हैं कि उनको टिकट मिल जाए, और भारत ये राष्ट्रीय जनता दल की मुश्किल ये है कि किसी ऐसे छवि के व्यक्ति को वो इसमें टिकट नहीं देना चाहती जिसका माने वो बाहुबली है, दबंग छवि है और आपराधिक छवि उनकी है, तो वो नहीं चाहते, और वो चाहते हैं कि उनको टिकट मिल जाए।
हम्म। हम्म। हम्म, हम्म, हम्म।
तो राष्ट्रीय जनता दल के सामने मुश्किल यही है। कांग्रेस वहाँ वो चाहती नहीं है, वो आरजेडी जो चाहेगी वो टिकट उन्हीं को मिलेगा।
लेकिन सीपीआई ने जो दावा किया है कितना मजबूत आप देखते हैं सीपीआई का दावा?
हाँ, देखिए, सीपीआई का दावा निश्चित रूप से मजबूत दावा है, लेकिन बिहार की राजनीति में अगर आईएनडीआईए गठबंधन में किसी को भी कुछ करना है तो लालू प्रसाद यादव से पूछकर ही करना है।
हम्म।
लालू प्रसाद यादव किसी भी हाल में नहीं चाहते हैं कि वो सीट वो छोड़ें, वो अपने प्रत्याशी किसी को खड़ा करेंगे। अभी वो इसमें है कि या तो माने कोई मोटा वो मिल जाए तो वहाँ वो टिकट दे दिया जाए, या अवधेश मंडल जो बार बार कोशिश कर रहे हैं। और देखिए, लोजपा के पूर्व वहाँ से विधायक जो थे शंकर सिंह ने अपनी पार्टी छोड़ दी है, वो निर्दलीय ताल ठोकने के लिए वो अपनी पत्नी के साथ घूम रहे हैं।
हम्म। शंकर सिंह। हम्म।
तो ये भी है कि वो पत्नी के लिए भी अगर टिकट मिल जाए तो वो जिला परिषद की सदस्य हैं।
हम्म। उनकी पत्नी जिला परिषद सदस्य हैं।
तो अब शंकर सिंह कहीं उनकी कहीं गोटी सेट हो जाए तो आरजेडी अभी देख रही है। लेकिन मुश्किल यह है कि आरजेडी के सामने सबसे बड़ी चुनौती एक तो प्रत्याशी चयन की है ही, पप्पू यादव एक सबसे बड़ी चुनौती है, और ये रिस्क आरजेडी नहीं लेना चाहती, इसीलिए ठोक बजा के वो प्रत्याशी चुनेगी, क्योंकि पप्पू यादव जिसका विरोध कर देंगे तो वहाँ पर उनको हार का सामना करना पड़ सकता है, क्योंकि एनडीए ने अपना प्रत्याशी पहले घोषित कर दिया है।
हम्म। हम्म। हम्म।
हालांकि एनडीए के प्रत्याशी को भी भीतर घाट का सामना करना पड़ेगा। गयाधर मंडल जो हैं उन उन्हीं के चलते शंकर सिंह ने इस्तीफा दिया कि उनके नाम की घोषणा हो गई।
हम्म।
तो अब तो माने सांप छुछुंदर वाली हाल केवल आरजेडी की है।
हम्म।
एनडीए ने तो अपने प्रत्याशी घोषणा कर दी है। आरजेडी को ये चुनना है कि अवधेश मंडल को चुने कि शंकर सिंह को चुने या कोई नया प्रत्याशी दें, बीमा भारती को दें।
बीमा हम्म।
और उधर पप्पू यादव ताल ठोक ही रहे हैं कि कहीं कोई अपना प्रत्याशी न खड़ा कर दें।
हम्म।
तो ऐसी स्थिति में आरजेडी के सामने मुश्किल है अभी।
ये सीट तो एक अति पिछड़ा की है और राजद जाहिर तौर पर इस सीट को अति पिछड़ा से छीन कर किसी सवर्ण को तो नहीं देना चाहेगी, एक गलत मैसेज विधानसभा चुनाव से पहले नहीं देना चाहेगी। लेकिन जो माहौल बन रहा है कहीं ना कहीं मुश्किल में आपको राजद दिखाई दे रही है, इसी वजह से इतना देर हो रहा है कैंडिडेट की घोषणा में।
मुश्किल में अभी लग रहा है, मगर राजद के पास उम्मीदवार हैं, होंगे, क्योंकि उस क्षेत्र में लगातार बीमा भारती जीतती रही हैं, तो बीमा भारती भी कुछ नाम सजेस्ट करेंगी, उनके सहयोग से वहाँ उम्मीदवार वो चुन सकते हैं, या हो सकता है कि सीपीआई को भी दे दें, जो सीपीआई दावा कर रही है वो भी खुश हो जाएगी।
हम्म। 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 हम्म हम्म हम्म। नहीं, बीमा भारती ने साफ कहा है कि ये सीट मेरी है, तो बिना उनके कहे या उनके सहमति को राजद किसी को टिकट दे दे।
हाँ। बिल्कुल, मेरी है नहीं मेरी थी, वो अब उनको तो दस हज़ार वोट मिला है वहाँ।
हम्म। वहां पर हाँ,
हाँ, और उससे ज़्यादा दुगना से तिगुना वोट ज़्यादा मिला है पप्पू यादव को।
बाबू सतहत्तर हजार के आसपास वोट मिले हैं।
तब तो तो ये ये तो कहना ही अभी कोई मायने नहीं रखता कि मेरी थी।
हम्म। हालांकि लोकसभा और विधानसभा में तो अंतर हो ही जाता है।
फ़र्क होता है, मगर ये उम्मीद की जाती है कि आप जिस क्षेत्र से विधायक हैं वहाँ से तो कम से कम लीड कीजिएगा।
हम्म। बिल्कुल बिल्कुल।
वहाँ से भी उन्होंने लीड नहीं किया और इधर लगातार बीमा भारती विवादों में रही हैं अपने पति को लेकर के, कभी किसी और वजह से, तो इसलिए अब उनकी वो स्थिति नहीं है।
हम्म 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 हम्म।
आ, मगर ये हो सकता है ज़रूर कि शंकर सिंह एक निर्दलीय हो जाएं खड़े, उधर से अवधेश मंडल भी हो सकता है कि वो भी खड़े हो जाएं अगर उनके पसंद के उम्मीदवार को टिकट ना मिले तो, तो अवधेश मंडल भी निर्दलीय हो जाएंगे।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो वहाँ का चुनाव कुल मिला के बड़ा दिलचस्प हो गया है।
हम्म अभी से ही।
हाँ, संघर्ष होगा, बहुत कड़ा संघर्ष होगा।
हम्म।
पप्पू यादव का एक उम्मीदवार होगा ही, हो सकता है पप्पू यादव उसी में से किसी को सपोर्ट कर दें।
बिल्कुल बिल्कुल। कलाधर मंडल को आप कितना मजबूत नेता मान रहे हैं उस क्षेत्र में, कितना मजबूत कैंडिडेट मान रहे हैं? क्योंकि पिछली बार 2020 का चुनाव हुआ था, इंडिपेंडेंट वो लड़े थे और उन्हें 6000 वोट आया था, जबकि वहीं पर लोजपा के टिकट पर अकेले लड़े शंकर सिंह को 44,000 वोट आए थे।
कलाधर मंडल देखिए साफ सुथरी छवि वाले व्यक्ति हैं, वहाँ उन पर कोई वैसा गंभीर आरोप नहीं है।
हम्म हम्म हम्म। लेसी सिंह का हाथ है उनके ऊपर।
हाँ, लेसी सिंह का हाथ है, मगर वहाँ मुकाबला इन्हीं दोनों में होता रहता है, शंकर सिंह में और
हम्म। बीमा भारती।
बीमा भारती में या उनके पति अवधेश मंडल में।
हम्म हम्म
तो इसीलिए वोटों का बंटवारा इन्हीं दोनों के बीच होता रहता है।
हम्म।
तो इसलिए पार्टियां भी चाहती हैं कि इसी में से किसी एक को दिया जाए।
तो इसलिए अब देखिए क्या फैसला उसमें होता है।
मज़ेदार लड़ाई दिखाई दे रही है बहुत।
लड़ाई तो बहुत रोचक होगी।
तो जैसे जिस तरह से पूर्णिया लोकसभा में लड़ाई हुई थी, पूर्णिया टू होगी।
हाँ, पूर्णिया की, हाँ वही पूर्णिया टू होगी, पूर्णिया पार्ट टू।
<laughs> तो देखिए इस प्रकार की स्थिति रुपौली में बनते जा रही है और जब तक राजद नाम की घोषणा ना कर दे सिचुएशन कुछ वैसा ही रहेगा कि आखिरकार होगा क्या, कैंडिडेट कौन कौन होंगे। नामों के कयास खूब लग रहे हैं, लेकिन मुहर अब तक नहीं रहा, लग रहा है। शंकर सिंह ने जो हमारी उनसे बातचीत हुई, उन्होंने कहा है कि 20 जून को वो अपना नामांकन पर्चा दाखिल कर देंगे, यानी कि जाहिर है वो किसी पार्टी से टिकट के इंतजार में नहीं है, मन बना लिया है कि चुनावी मैदान में उतरना है। अब बीमा भारती और अवधेश मंडल, सीपीआई के विकास चंद्र मंडल के बीच इंडी गठबंधन में मामला फंसा हुआ है। देखना होगा तेजस्वी यादव कब तक घोषणा करते हैं। फिलहाल तो वो पटना में है भी नहीं, बाहर निकले हुए हैं बिहार से। ऐसे में जिस तरीके से अभी की बिहार की सियासत गरमाई है और उसे सबसे ज़्यादा गर्म देवेश चंद्र ठाकुर के बयान ने कर दिया है, उनके भाषण ने कर दिया है। यादव और मुसलमान का जो मुद्दा है वो गरमाया हुआ है और राजद ने इसे मुद्दा जरूर बनाया है और घेरने की कोशिश जनता दल यूनाइटेड के साथ ही एनडीए को की है, लेकिन अब इसका कितना असर पड़ेगा, क्या कुछ होगा, ये तो आने वाला वक्त बताएगा। बने रहिएगा हमारे साथ। आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।